जय हिंद दोस्तों, आज हम कंप्यूटर का अध्याय तीन पढ़ेंगे। जय हिंद दोस्तों, आज हम कंप्यूटर का अध्याय नंबर तीन स्टार्ट करेंगे, जिसका नाम है कंप्यूटर की कार्य प्रणाली। इससे पहले हम इसके दो अध्याय कंप्लीट पढ़ चुके हैं। यदि आपने वो वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक दे दूंगा, या फिर आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर लीजिए, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा बच्चों को पसंद आई है वीडियो और बहुत सारे बच्चों ने मुझे कमेंट्स करके बताया कि सर हमें बहुत अच्छा लग रहा है, इसी तरह के पढ़ाते रहिए। तो मैं कंटिन्यू आपको इसी तरह से और बेहतर पढ़ाने की कोशिश करूँगा और वीडियो के अंत में आपको एमसीक्यूज़ भी प्रैक्टिस कराने वाला हूँ। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा, आपको सारे कॉन्सेप्ट यहीं पे याद हो जाएंगे। चैप्टर थोड़ा सा बड़ा है, इसको एक या दो वीडियो में हम कवर कर लेंगे। ठीक है, और लास्ट में हम एमसीक्यूज़ के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जितना हमने पढ़ा उससे रिलेटेड। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कंप्यूटर की कार्य प्रणाली। ठीक है, यानी कि कंप्यूटर वर्क किस प्रकार से करता है, इसके बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। देखिए, किसी भी कंप्यूटर को कार्य करने के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत होती है। दो चीज़ कौन सी होंगी? वो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। जैसे कोई भी कार्य करने के लिए कंप्यूटर को दो चीज़ चाहिए, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। जैसे हम मनुष्य की बात करें, हमें क्या मस्तिष्क चाहिए, है ना, और हार्ट मेन, मतलब हमारा हृदय सबसे मेन है। ये दो तो कंपलसरी, इसके अलावा छोटी मोटी चीज़ तो अनेक है, ऐसे भी इसमें भी कई चीज़ें होती हैं छोटी मोटी, है ना। तो मेन या तो हार्डवेयर के अंदर आएगा या फिर सॉफ्टवेयर, दो चीज़ें चाहिए कंप्यूटर को चलाने के लिए। अब हम आगे बढ़ते हैं कंप्यूटर की कार्य प्रणाली। इस हेडिंग को समझिएगा, कंप्यूटर की कार्य प्रणाली। आपको बहुत आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा, है ना। वर्किंग प्रिंसिपल ऑफ कंप्यूटर, यानी कि कंप्यूटर किस प्रकार से वर्क करता है। सबसे पहले हम बात करते हैं इनपुट। किसी कंप्यूटर को पहले उसको इंस्ट्रक्शन देना होगा, तो इंस्ट्रक्शन देने के लिए हम क्या करते हैं, कीबोर्ड, माउस इत्यादि की हेल्प लेते हैं, तो उसको इनपुट कहा जाता है। जब उसमें आप कोई चीज़ इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं उसे इनपुट कहा जाएगा। कंप्यूटर में डाटा या अनुदेशों को डालने का कार्य इनपुट कहलाता है। या तो उसमें आप डेटा डाल रहे हैं या इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, तो वो कार्य क्या कहलाएगा आपका, इनपुट कहलाएगा। बात समझ में आ गई? ठीक है, इनपुट यानी कोई भी आप इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कीबोर्ड माउस से या फिर किसी अन्य तरीके से, तो वो आ, उसके लिए क्या इंस्ट्रक्शन दे रहा है कि ये कार्य करना है, तो वो इनपुट कहलाता है। स्टोरेज की बात करें, ठीक है, स्टोरेज देखिए आप नाम से ही क्लियर है स्टोरेज, आपने मोबाइल में बहुत सुना होगा स्टोरेज। डेटा और अनुदेशों को मेमोरी यूनिट में स्टोर किया जाता है ताकि आवश्यकता अनुसार उपयोग किया जा सकते हैं। जो डेटा होते हैं और अनुदेश यानी इंस्ट्रक्शन होते हैं, इनको मेमोरी यूनिट में, कंप्यूटर में एक मेमोरी होती है, है ना, जिसको हम सी ड्राइव, डी ड्राइव इत्यादि कहते हैं, मेमोरी यूनिट में स्टोर किया जाता है ताकि जब उसकी आवश्यकता हो तो उसका उपयोग किया जा सके। जैसे आपने कोई फाइल बनाई, उसको कहाँ मेमोरी में सेव करेंगे तो वो स्टोरेज कहलाएगी। ठीक है, समझ में आ गया। छोटी छोटी चीज़ें हैं कॉन्सेप्ट, और आपके सामने देखिए बहुत सारे की पॉइंट ऑलरेडी है, बस मैं उनको सरल वे में आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ जिससे आपको याद हो जाए।
इसलिए हमारे कम समय में बहुत ज़्यादा कंटेंट हम यहाँ पे कवर कर लेते हैं। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अगले उस पर आते हैं, प्रोसेसिंग। प्रोसेसिंग क्या है? इनपुट द्वारा जो डेटा प्राप्त प्राप्त डेटा पर अनुदेशों के अनुसार अर्थमेटिकल या लॉजिकल ऑपरेशन कर उसे सूचना में बदला जाता है। देखिए प्रोसेसिंग का प्रोसेसिंग किसका कार्य होता है? सीपीयू का। सीपीयू कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। जब कंप्यूटर को इनपुट जो है इनपुट डिवाइस उनके माध्यम से कोई डेटा या फिर अनुदेश यानी इंस्ट्रक्शन दिया जाता है तो सीपीयू में जो एक अर्थमेटिक यूनिट होती है और एक लॉजिकल, ये क्या करते हैं, उसको परफॉर्म करते हैं और उसको जो रो मटेरियल है, रो डेटा है, इंस्ट्रक्शन है, उसे सूचना में यानी इंफॉर्मेशन में बदल देते हैं, जिसको हम मॉनिटर पर देख सकते हैं। तो इसको प्रोसेसिंग कहा जाता है, ठीक है। तो ये प्रोसेसिंग का कार्य किसका होता है? सीपीयू का, ठीक है। अगला पॉइंट आता है आउटपुट। कंप्यूटर की कार्यप्रणाली का ही अंग है, ठीक है। आउटपुट क्या होता है? कंप्यूटर द्वारा प्रोसेसिंग के पश्चात, कंप्यूटर ने ऐसी प्रोसेस कर ली, उसके पश्चात जो सूचना या फिर परिणाम मिला उसको उपयोगकर्ता के समक्ष प्रदर्शित करने का कार्य आउटपुट करता है। तो प्रोसेसिंग के बाद कुछ आउटपुट मिलेगा, उसको मॉनिटर पर शो करना होगा। तो मॉनिटर पर जो शो होगा, जिसको यूज़र अपने आवश्यकता अनुसार समझ पाएगा, तो उसे आउटपुट कहा जाता है, ठीक है। बात समझ में आ गई। अब यहाँ पर हम देखते हैं अगली अगला पॉइंट क्या है हमारा, कंट्रोल। देखिए कंट्रोल यूनिट क्या होगी? विभिन्न प्रक्रियाओं में प्रयुक्त उपकरणों, अनुदेशों और सूचनाओं को नियंत्रित करना और उनके बीच तालमेल स्थापित करना कंट्रोल कहलाता है। देखिए बहुत सारे कंप्यूटर में हम देखते हैं बहुत सारे उपकरण होते हैं, उसको इंस्ट्रक्शन और सूचनाएं है ना, उसको नियंत्रित करना होता है ना, उनके बीच आपस में तालमेल बिठाना होता है। जैसे कि आपने उसमें डिवाइस है तो कीबोर्ड की सहायता से आपने उसमें प्रिंट का इंस्ट्रक्शन दिया तो क्या होगा कि वो तालमेल बिठाएगा, नियंत्रित करेगा और किसको उसके साथ जो प्रिंटर जुड़ा होगा उसको आदेश भेजेगा और वो आपके सामने प्रिंट करके दे देगा। तो कंट्रोल यूनिट नियंत्रित करने का कार्य करती है। यहाँ तक बात क्लियर है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यदि वीडियो को अभी तक लाइक शेयर नहीं करा है, जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर करिए और आप कमेंट्स करा करें, है ना। ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थी कमेंट्स करेंगे तो मैं आपका पॉइंट ऑफ व्यू भी जान पाऊँगा कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। मध्य प्रदेश में बहुत सारी वैकेंसी आने वाली हैं और भी अभी देखिए शिक्षक वर्ग एक का भी नोटिफिकेशन डल गया है और आप अच्छे से तैयारी कर लीजिए क्योंकि 2023 ही है, आपका जो कुछ होना है इसी साल होगा, नहीं तो फिर पाँच साल तक इंतज़ार करना पड़ेगा। तो पाँच साल इंतज़ार बिल्कुल नहीं करना, चाहे हम अभी दिन रात एक कर दें, मेहनत करिएगा और आप देखिए अपने आप पर भी ध्यान दीजिएगा, है ना। चलिए अगले टॉपिक पर आते हैं, कंप्यूटर हार्डवेयर के मुख्य भाग।
कंप्यूटर जो हार्डवेयर है इसके मुख्य भाग क्या होते हैं, यानी कि main components of computer. Computer के जो मेन कंपोनेंट्स हैं वो कौन कौन से हैं। कार्य पद्धति के आधार पर इन्हें हम कई भागों में बांट सकते हैं, जैसे कि सबसे पहले इनपुट यूनिट है ना, हार्डवेयर होंगे। इनपुट यूनिट में क्या क्या आएंगे, कीबोर्ड, माउस आ गया, या फिर और भी कोई माध्यम होगा जिसकी सहायता से हम उसमें इनपुट करेंगे, वो इनपुट डिवाइस कहलाएगा। भंडारण यूनिट है, मेमोरी होती है, स्टोरेज है, मेमोरी होती है कंप्यूटर में मेन। सिस्टम यूनिट होता है, देखिए सिस्टम यूनिट और अगला आउटपुट, ये मेन होते हैं। देखिए इनपुट यूनिट सबसे मेन होगी, फिर इसका स्टोरेज या मेमोरी होगी, सिस्टम यूनिट। सिस्टम यूनिट में भी तीन भाग होंगे, एक तो मदरबोर्ड होगा इसके अंदर, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और प्राथमिक या मुख्य मेमोरी। कुल मिलाकर सिस्टम यूनिट किसको कह रहा है हम, सीपीयू को। सीपीयू में मदरबोर्ड होगा, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होगी, प्राथमिक या मुख्य मेमोरी होगी, ठीक है। और इसके बाद आउटपुट यूनिट। इसको थोड़ा सा डायग्राम के माध्यम से मैं आपको समझाता हूँ। कंप्यूटर के जो मेन कंपोनेंट्स हैं उसको समझिएगा, देखिए, ठीक है, इसको यहाँ पे समझिएगा। सबसे पहले देखिए यहाँ पे एक डायग्राम है, कंप्यूटर के कार्य प्रणाली का एक बहुत अच्छा डायग्राम है, इसको समझते हैं हम यहाँ पे। सबसे पहले एक इनपुट यूनिट होती है, है ना, जैसे कि कीबोर्ड और माउस सबसे अच्छा इनपुट यूनिट है जो इजीली समझ में जाए। इसके माध्यम से आप इसमें डेटा या अनुदेश को क्या करते हैं, इंसर्ट करते हैं। जैसे ही इसमें आपने डेटा या इंस्ट्रक्शन दिए तो फिर ये क्या कार्य करेगा, ये यहाँ पर जो सीपीयू होगा, है ना, इसके पास भेज देगा। सीपीयू में भी देखिए यूनिट कौन कौन सी यूनिट होती है इसमें, प्राथमिक या मुख्य मेमोरी होती है सीपीयू के अंदर, है ना, एक मेमोरी होती है जिसको प्राइमरी या मेन मेमोरी कहते हैं, एक कंट्रोल यूनिट होती है और एक अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होती है एएलयू, है ना। इसमें आ, तीन पार्ट, तीन यूनिट होंगी, मुख्य मेमोरी, कंट्रोल यूनिट और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, ठीक है। इसके बाद ही सीपीयू से जुड़े जुड़ी हुई बाहर एक अन्य मेमोरी होती है जिसको सहायक मेमोरी है, द्वितीयक मेमोरी कहा जाता है। देखिए सीपीयू की मेमोरी बहुत कम होती है, इसलिए इसमें एक्सटर्नल कुछ मेमोरी हम इसमें जोड़ते हैं, ठीक है, तो इसको हम द्वितीय का सहायक मेमोरी कहते हैं। और इसके अलावा देखिए जब इंस्ट्रक्शन दिए तो यहाँ पे प्रोसेस करा, प्रोसेस के बाद जो रिजल्ट है वो आउटपुट के माध्यम से आपको कहाँ पर, मॉनिटर पर या फिर किसी अन्य डिवाइस पर शो होता है, इसको सूचना या फिर परिणाम कहते हैं। तो ये पूरा कंप्यूटर का कार्य होता है। देखिए अभी आप थ्योरी जो मैं बता रहा हूँ उसको समझते हुए चलेंगे, बैकग्राउंड की कहानी पूरी पता होगी, फिर जब एमसीक्यूज लगाएंगे तो वहाँ से आप इनको क्लासिफिकेशन करना सीख जाएंगे, अंतर करना सीख जाएंगे, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप आंसर आसानी से बता पाएंगे, ठीक है। इसी थ्योरी से हो सकता है कई क्वेश्चन बन जाए, तो आप एमसीक्यूज़ के माध्यम से उनको और अच्छे से समझ पाएंगे। तो हम वीडियो के अंत में एमसीक्यूज़ भी प्रैक्टिस करने वाले हैं। बात समझ आई यहाँ तक? चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्या है, इनपुट डिवाइस। और दोस्तों हिंदी व्याकरण की कंप्लीट वीडियोस मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, देखिएगा, बहुत बेहतर हिंदी व्याकरण की वीडियोस हैं। एक एक मिनट की शॉर्ट वीडियोस भी हैं जिससे आप रिवीजन कर लीजिएगा, और डिटेल वीडियोस भी हैं। एम पी एस I level की डिटेल वीडियोस हैं, यदि आप उनसे तैयारी करते हैं, ए जो सत्तर नंबर का आता है एम पी एस I में, उसमें आपके कंप्लीट जो मार्क्स हैं वो कवर हो जाएंगे। और अभी शिक्षक वर्ग एक की भर्ती आई है, उसमें 120 नंबर की हिंदी पूछी जाना, यानी कि दो भाग होंगे, तो सेकंड भाग में आपका जो सब्जेक्ट होगा उसके अकॉर्डिंग 120 नंबर का पेपर आएगा। तो दोस्तों बहुत ही बेहतर कंटेंट है, आप देखिएगा, ठीक है। गणित की वीडियो भी पटवारी के लिए डाल चुका हूँ, उनको भी देख लीजिएगा। अब हम इनको समझते हैं इनपुट डिवाइस, ठीक है। इनपुट डिवाइस का कार्य क्या होता है, वैसे मैंने आपको मोटा मोटा यहाँ पे बता ही दिए। इसका कार्य क्या होगा, डेटा या अनुदेश, इसको इंस्ट्रक्शन कहा जाता है, और प्रोग्राम को स्वीकार करना, ठीक है। जो भी इंस्ट्रक्शन उसको दी जा रहा है या प्रोग्राम, उसको स्वीकार यानी एक्सेप्ट करना इसका कार्य होगा। इन्हें बाइनरी कोड में बदलना, जैसे कीबोर्ड पे आप कीज़ के माध्यम से इनपुट देते हैं, तो फिर ये क्या करता है, इसको बाइनरी, बाइनरी क्या होता है, ज़ीरो या वन, इस नंबर में इसको बदल देता है और बदले हुए कोड को कंप्यूटर सिस्टम को भेज देता है, ठीक है। उदाहरण देखें इनपुट डिवाइस के, कीबोर्ड, माउस सबसे फेमस उदाहरण है। जॉयस्टिक होता है एक, इसमें देखिए एक इस, जैसे गेम वगैरह खेला होगा, एक इसमें रॉड होती है जिसको हम चारों तरफ मूव कर सकते हैं। आगे हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे। प्रकाशीय pen, scanner, barcode reader, marker, punch card reader आदि, ये क्या है, इनपुट डिवाइस के उदाहरण है। इनको आप दो चार बार पढ़िएगा तो समझ में आ जाएगा। बाकी हम इनपुट आउटपुट डिवाइस अलग से भी पढ़ने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, भंडारण यूनिट या फिर मेमोरी के बारे में देखते हैं। देखिए दोस्तों, स्टोरेज यूनिट या फिर मेमोरी, ठीक है, इसके बारे में समझते हैं। डेटा और अनुदेशों को प्रोसेस करने से पहले मेमोरी में रखा जाता है। जब डेटा और इंस्ट्रक्शन को प्रोसेस किया जाता है, इससे पहले इसको मेमोरी में रखा जाता है। प्रोसेस द्वारा प्राप्त अंतरिम परिणाम और अंतिम परिणाम दोनों को भी मेमोरी में रखा जाता है। जब हम जब हम कंप्यूटर में क्या करते हैं, डेटा इंस्ट्रक्शन देते हैं, तो प्रोसेस के लिए पहले वो मेमोरी में जाता है, ठीक है। इसके बाद प्रोसेस द्वारा वो देखिए मेमोरी प्रोसेस से पहले भी मेमोरी में जाता है और प्रोसेस के बाद भी जो अंतरिम और अंतिम है ना, दोनों जो परिणाम है वो भी क्या जाते हैं, मेमोरी में ही रखे जाते हैं, ठीक है। प्रोसेस होने के बाद जो भी आपका सामने रिजल्ट शो हुआ उसको ही मेमोरी में रखा जाता है।
मेमोरी को मुख्यतः हम दो भागों में बांट सकते हैं। मेमोरी को कितने भागों में बांट रहा है? मुख्यतः दो भागों में बांट रहा है। अब इसको समझिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बनते हैं परीक्षा में। कौन कौन से दो भागों में बांट रहा है? पहला हो गया प्राथमिक या मुख्य मेमोरी। इसको समझिएगा ध्यान से, प्राथमिक या मुख्य मेमोरी क्या होती है, जिसको इंग्लिश में प्राइमरी और मेन मेमोरी कहा जाता है। यहाँ से क्वेश्चन आता है दोस्तों, एक एक पॉइंट समझिएगा ध्यान से। देखिए जो प्राथमिक या मेन मेमोरी है ये अस्थायी है, यानी वॉलेटाइल मेमोरी है। अस्थायी का मतलब क्या होता है, जैसे कि रैम में जो आ, कोई आपका डेटा सेव होता है और वो अस्थायी वॉलेटाइल मेमोरी है। रैम भी एक मेमोरी है, लेकिन इसमें क्या होता है कि जैसे कंप्यूटर की स्विच बंद हो गया या लाइट चली गई तो इसमें जो डेटा होगा वो आपका नष्ट हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। इसलिए इसको अस्थायी वॉलेटाइल मेमोरी कहते हैं, प्राथमिक या मेन मेमोरी। इसकी स्टोरेज बहुत कम होती है, बहुत ही कम इसकी मेमोरी होगी। गति इसकी तीव्र होती है, यानी कि स्पीड बहुत फास्टली काम करता है। कंप्यूटर ऑफ करने पर सूचना समाप्त हो जाती है। प्राथमिक मेमोरी या मेन मेमोरी कहते हैं। कंप्यूटर यदि ऑफ हो गया तो इसकी जो सूचना है वो नष्ट हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। ठीक है। डेटा और इंस्ट्रक्शन को प्रोसेस करने से ठीक पहले प्राथमिक मेमोरी में अस्थायी रूप से रखा जाता है। डेटा और इंस्ट्रक्शन को प्रोसेस करते हैं इससे ठीक पहले इसे किसमें, प्राथमिक या मेन मेमोरी में अस्थायी रूप से रखा जाता है। और अंतिम परिणाम जो प्राप्त होता है, अंतिम परिणाम तथा प्राप्त आउटपुट को प्रदर्शित करने से पहले भी इसे प्राथमिक मेमोरी में स्टोर किया जाता है। ये बात है आपको पता होना चाहिए। जब इसके रिलेटेड एमसीक्यूज लगाएंगे इस टॉपिक पे तो आपको ये सारी कहानी और बेहतर समझ में आ जाएगी। ठीक है, जिन विद्यार्थियों ने कंप्यूटर पहले पढ़ा है उनको बहुत बेहतर समझ में आ रहा होगा, और जिन्होंने पहली बार पढ़ा है उनको कहानी तो पता चल रही होगी, लेकिन हो सकता है कोई टॉपिक ऐसा हो रहा हो जो उनको थोड़ा सा दिक्कत दे रहा हो। लेकिन यकीन मानिए आप पढ़ते रहिए और ऑब्जेक्टिव जब मेरे साथ प्रैक्टिस करेंगे तो आपको सारी कहानी दूर हो जाएगी। इसका द्वितीय के सहायक मेमोरी, कंप्यूटर में दो प्रकार की मेमोरी होती है, प्राथमिक मेमोरी समझ ली हमने, अब ये द्वितीयक या इसको सहायक मेमोरी कहते हैं। इंग्लिश में सेकेंडरी या ऑक्सिलरी मेमोरी भी इसे कहा जाता है। बात करते हैं डेटा या सॉफ्टवेयर तथा अंतिम परिणामों को स्थायी रूप से सहायक मेमोरी में संग्रहित किया जाता है, स्टोरेज किया जाता है। जैसे कि डेटा या सॉफ्टवेयर, आपकी जो एप्लीकेशन है ना कंप्यूटर में, जैसे M S Word, M S Excel वगैरह, ये स्थायी रूप से यानी परमानेंटली आपके सहायक मेमोरी में सेव होते हैं। ठीक है, सहायक मेमोरी क्या होती है, जो अलग से उसमें मेमोरी लगाई जाती है उसको सहायक मेमोरी कहते हैं, जिसमें क्या होता है इन सॉफ्टवेयर वगैरह को स्टोर किया जा सकता है। ये परमानेंट होता है, ये डिलीट नहीं होते हैं ना, जब हम करते हैं तभी होते हैं, लेकिन इसकी जो डेटा होता है वो कंप्यूटर ऑफ होने के बाद भी ये नष्ट नहीं होती इसकी जानकारी। ठीक है, यह एक स्थायी एंड नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है। कंप्यूटर ऑफ होने के बाद भी इसकी जानकारी नष्ट नहीं होती है। कम खर्च में विशाल डेटा स्टोर करने की क्षमता होती है। देखिए, जो सेकेंडरी मेमोरी होती है वो कम खर्च में विशाल डेटा स्टोर करने की क्षमता रखती है, जबकि जो प्राइमरी मेमोरी है, मेन मेमोरी है, वो खर्चीली ज़्यादा होती है और उसमें स्टोरेज क्षमता भी कम होती है। द्वितीय या सहायक मेमोरी का उदाहरण क्या क्या है, इसको समझिएगा। हार्ड डिस्क, ठीक है, ऑप्टिकल डिस्क, मैग्नेटिक डिस्क आदि, ये किसके उदाहरण है? ये द्वितीय या सहायक मेमोरी के उदाहरण है। ठीक है, अब हम आगे बात करते हैं रजिस्टर। इसको समझिएगा ध्यान से, रजिस्टर क्या होता है। रजिस्टर यानी कि आपका रजिस्टर की बात नहीं कर रहे हैं, कंप्यूटर में एक रजिस्टर होता है, इसको समझेंगे हम ध्यान से। देखिए, यह सीपीयू या माइक्रो प्रोसेसर के साथ निर्मित अत्यंत तीव्र गति वाली प्राथमिक मेमोरी है। सीपीयू के साथ माइक्रो प्रोसेसर होता है, उसके साथ निर्मित एक अत्यंत तीव्र गति वाली प्राथमिक मेमोरी है। सीपीयू से जुड़ा होता है रजिस्टर, है एक मेमोरी है रजिस्टर, ये सीपीयू से जुड़ा होता है, जिस आ, बहुत आ, जिसको हम प्राइमरी मेमोरी कहते हैं। ये अत्यंत तीव्र गति की होती है। इसे सीपीयू की वर्किंग मेमोरी भी कहा जाता है। ठीक है, आ, जो रजिस्टर है इसको सीपीयू की वर्किंग मेमोरी भी कहा जाता है। सीपीयू रजिस्टर में स्थित डेटा को ही प्रोसेस कर पाता है। देखिए, सीपीयू क्या करता है, रजिस्टर में जो डेटा है इसको ही ये प्रोसेस कर पाता है। ठीक है, अतः डेटा और इंस्ट्रक्शन को प्रोसेसिंग से पहले रजिस्टर में ट्रांसफ़र किया जाता है। डेटा और इंस्ट्रक्शन जो है इसको प्रोसेसिंग से पहले कहाँ पर रखा जाता है, रजिस्टर में रखा जाता है। रजिस्टर मेमोरी का एक्सेस टाइम एक दो नैनो सेकंड हो सकता है। यानी रजिस्टर मेमोरी होती है, इसकी स्पीड इतनी ज़्यादा होती है कि इसका जो एक्सेस टाइम है वो एक दो नैनो सेकंड हो सकता है। ठीक, समझ में आ गया। रजिस्टर सीपीयू से जुड़ी हुई एक प्राथमिक मेमोरी है जिसमें किसी डेटा इंस्ट्रक्शन को प्रोसेस करने से पहले आ, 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 क्या करा जाता है, रजिस्टर में ही डेटा को ट्रांसफ़र किया जाता है। ठीक है, तो बात समझ आ गई। रजिस्टर एक क्या है, प्राइमरी मेमोरी है, इसको समझ के याद रखिएगा। अगला हम बात करते हैं कैश मेमोरी। ठीक है, कैश, कैश यानी कि रुपए वाली बात मत समझिएगा, कैश मेमोरी की बात करें, यह सीपीयू से सीधे जुड़ी होती है। कैश मेमोरी क्या होती है, सीपीयू से सीधे जुड़ी होती है। कैश मेमोरी से सीपीयू तक डेटा ले जाने के लिए सिस्टम बस का प्रयोग नहीं करना पड़ता। देखिए, सीपीयू से सीधी जुड़ी होगी कैश मेमोरी, और कैश मेमोरी से सीपीयू तक जो डेटा ले जाते हैं इसके लिए सिस्टम बस का उपयोग नहीं करना पड़ता। इसकी गति बहुत तीव्र होती है कैश मेमोरी की, अधिक महंगा होता है और एक्सेस टाइम दो से दस नैनो सेकेंड होता है। ठीक है, कैश मेमोरी क्या याद रखेंगे, सीपीयू से जुड़ी हुई मेमोरी है। ठीक है, इसका एक्सेस टाइम बहुत कम होता है, दो से दस सेकेंड, और एक तीव्र गति है। ठीक है, कैश मेमोरी से सीपीयू तक डेटा ले जाने के लिए सिस्टम बस का ही प्रयोग नहीं करना पड़ता, यानी डायरेक्ट यहाँ से मेमोरी ले जा ही सकती है। बात समझ आ गई।
आपको कहानी ज़रूर पता होना चाहिए और बहुत डीपली हम कंप्यूटर को पढ़ रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, देखिएगा नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है? नेक्स्ट टॉपिक है हमारा रैम। क्या है नेक्स्ट टॉपिक? रैम। इसका फुल फॉर्म सबसे पहले परीक्षा में पूछ लिया जाता है, random access memory. Full form भी याद रखिएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में डिटेल देखते हैं। रैम क्या है? एक अस्थायी प्राथमिक मेमोरी है। अस्थायी यानी कि कंप्यूटर ऑफ होने पर इसकी सूचनाएं नष्ट हो सकती हैं, उसको अस्थायी मेमोरी कहते हैं। प्रोसेसिंग के दौरान डेटा और अनुदेशों को सहायक मेमोरी से लाकर रैम में स्टोर किया जाता है। जब कोई इंस्ट्रक्शन कंप्यूटर में देते हैं तो सीपीयू क्या करता है, जो सहायक मेमोरी है यानी कि सेकेंडरी मेमोरी है, इससे डेटा को उठाकर रैम में पटक देता है, है ना, तो रैम में वो स्टोर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे समझते हैं सहायक मेमोरी। देखिए इसका प्रोसेस पूरा देखिएगा, अभी समझ में आ जाएगी आपको, ठीक है। डायग्राम, सहायक मेमोरी से क्या करते हैं, जब कंप्यूटर में हम कोई प्रोसेस करते हैं तो डेटा कहाँ आता है? रैम में, ठीक है। तो रैम से कहाँ जाता है? कैश मेमोरी में, या फिर रोम होता है। रोम यानी कंप्यूटर में रीड ओनली मेमोरी जो कंप्यूटर में पहले से इंस्टॉल होती है, या तो रैम से कैश मेमोरी को इंस्ट्रक्शन आएगा या रोम से। कैश मेमोरी से वो डेटा इंस्ट्रक्शन कहाँ जाता है? रजिस्टर में, ठीक है। और रजिस्टर किससे जुड़ा हुआ होता है? सीपीयू से। तो सीपीयू से पहले कहाँ पर आ जाता है डेटा? रजिस्टर में। बात समझ में आ गई? ये आपको एक सीक्वेंस में डायग्राम के थ्रू मैंने बता दिया। अब हम आगे बढ़ते हैं रोम। रैम रोम बहुत सुना होगा आपने, है ना, यहाँ से परीक्षा में प्रश्न बहुत पूछे जाता है। रोम, इसका फुल फॉर्म होगा रीड ओनली मेमोरी। रोम का फुल फॉर्म एक स्थायी प्राथमिक मेमोरी है। रोम याद रखना, एक स्थायी है, परमानेंट है, और एक दूसरा प्राथमिक मेमोरी है, ठीक है, प्राइमरी मेमोरी, जिसमें स्टोर्ड डेटा ना तो नष्ट होती है और ना ही इसे बदला जा सकता है। यानी कि जो पहले से ऑलरेडी आपके सिस्टम में फंक्शन आते हैं, ठीक है, तो वो रोम के अंदर होते हैं, इसको ना तो हम नष्ट कर सकते ना ही इसे बदल सकते। रोम में कंप्यूटर को स्टार्ट करने के लिए आवश्यक सॉफ्टवेयर स्टोर किए जाते हैं। यानी कि जो रोम होता है कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो जो बाय डिफॉल्ट उसमें ऑलरेडी पहले से ही सॉफ्टवेयर वगैरह होते हैं वो सब रोम के अंदर होते हैं, रोम मेमोरी में, जो कंप्यूटर को स्टार्ट करने में क्या करता है, मदद करता है, ठीक है। रोम समझ में आ गया? रीड ओनली मेमोरी। जो उसमें कुछ फंक्शन मोबाइल में भी देखते हैं, कुछ फंक्शन ऑलरेडी ऐसे आते हैं जिसको हम डिलीट करना भी चाहें तो नहीं होते, वो रोम के अंदर, क्योंकि वो ज़रूरी है, कंपलसरी है, बेसिक है, उससे ही पूरा आपका सिस्टम ऑपरेट होता है, वो रोम मेमोरी के अंदर रखे जाते हैं वो सॉफ्टवेयर, ठीक है। अब आगे हम बात करते हैं सीमोस चिप। इसके बारे में जानिए कौन सी चिप है।
Complementary metal oxide semiconductor chip इसका फुल फॉर्म होगा। ठीक है, कंप्यूटर में कुछ सूचनाएं तथा सेटिंग लगातार परिवर्तित होती रहती हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कंप्यूटर में, जैसे कि आप कितने ही दिन तक बंद करके रख दीजिए, अब उसको चालू करते हैं तो आपका टाइम डेट सेम आपको मिलती है। जैसे आपने बंद किया था उस दिन आपने जो डेट थी नहीं बदला आपने उसको, लेकिन वो डेट ऑटोमेटिक बदलती रहती है। तो इसके लिए क्या होता है, उन्हें देखिए सेटिंग लगातार परिवर्तित होती है, उन्हें अपडेट रखने का कार्य सीमोस चिप का होता है। यदि कंप्यूटर ऑफ है तब भी यह समय, दिन, दिनांक को सीमोस चिप अपडेट करती रहती है। इस मेमोरी के साथ मेमोरी के साथ बटन के आकार की एक बैटरी लगी होती है। जो सीमोस चिप है इस मेमोरी के साथ एक बटन के आकार की क्या लगी होती है, बैटरी लगी होती है, जो क्या करती है इसको चार्ज कह लीजिए या इसको पावर देती है, ये सिग्नल जनरेट करती रहती है, जिससे कि जो टाइम डेट वगैरह है या कंप्यूटर की जो बहुत बेसिक कंपलसरी सेटिंग है वो चेंज होती रहती है। ठीक है, तो इतनी बात समझ में आ गई। ठीक है, चैप्टर थोड़ा सा बड़ा है, इसको हम दो पार्ट में कवर करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए अगली वीडियो में हम यहाँ से कवर करेंगे सिस्टम यूनिट से। ठीक है, चूँकि आज की वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, कुछ हम ऑब्जेक्टिव प्रश्न इसमें देख लेते हैं, बाकी सिस्टम यूनिट से हम नेक्स्ट वीडियो में इसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को देख लेते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। कंप्यूटर के कार्य करने का सिद्धांत, इनपुट, आउटपुट, प्रोसेस, उपरोक्त तीनों। तो हमने पढ़ा था कंप्यूटर में सभी कार्य करते हैं, कार्य प्रणाली में इनपुट, आउटपुट, प्रोसेस और उपरोक्त तीनों, यानी डी वाला हो। ठीक है, कंप्यूटर वह युक्ति है जो इनपुट के रूप में डेटा प्राप्त करता है, उसका विश्लेषण प्रोसेस करता है और परिणाम को आउटपुट के रूप में हमें देता है। अगला प्रश्न है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, यानी कि सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का मुख्य घटक है control unit, arithmetic logic unit, और आगे बढ़ते हैं तो प्राइमरी मेमोरी और उपरोक्त सभी। तो सीपीयू के ही पार्ट हैं, तो ऑप्शन होगा डी वाला। सीपीयू को कंप्यूटर का हृदय मस्तिष्क भी कहते हैं। इसमें control unit, arithmetic logic unit और प्राइमरी मेमोरी से मिलकर बना होता है। कंप्यूटर का मस्तिष्क कहलाता है, किसे कहते हैं? सीपीयू को कहते हैं। कंप्यूटर का मस्तिष्क सीपीयू को कहा जाता है। अब हम आगे बढ़ते हैं, इसमें देखिएगा ध्यान से कुछ और प्रश्नों को यहाँ पे देखेंगे जो हमने थ्योरी पढ़ी उससे रिलेटेड ही प्रश्नों को मैं अलग अलग बुकों से आपके लिए यहाँ पे क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ और आपके लिए और ज़्यादा एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए Telegram Channel पर डाल दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लीजिएगा। देखिए सीपीयू के सभी क्रियाकलापों को नियंत्रित करने और अन्य उपकरणों को दिशा निर्देश देता है सीपीयू, और यह मूलभूत गणनाएं भी कर सकता है, इसे ही कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। सीपीयू के कार्य क्या क्या होते हैं देखिए, इनपुट और आउटपुट डिवाइस को नियंत्रित करना, डेटा को तत्कालिक रूप से स्टोर करना, निर्देशों को पढ़ना और आदेश देना, ये सभी कार्य सीपीयू के होते हैं। ठीक है, हाँ ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद पेंटियम ब्रांड नाम से बेचा जाता है? तो माइक्रो प्रोसेसर जो है वो पेंटियम ब्रांड नाम से बेचा जाता है। ठीक है, जैसे इंटेल, AMD, साइरिक्स माइक्रो प्रोसेसर के चिप, ये कुछ प्रमुख उदाहरण हैं ब्रांडों के। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कंप्यूटर के संदर्भ में ALU का तात्पर्य है। ALU का क्या तात्पर्य है? अभी हमने देखा था, एक डायग्राम बताया था मैंने। इसको अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, इसका फुल फॉर्म होगा अर्थमेटिक लॉजिक लोकल लिखा बी वाला, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। ठीक है, अगले प्रश्न पे आते हैं। इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण कहलाता है, रूपांतरण किया जाता है, इनपुट आउटपुट में बदला जाता है किसके द्वारा? सीपीयू द्वारा बदला जाता है। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में जाने वाले डेटा कहते हैं, कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? अभी मैंने आपको बताया था कंप्यूटर में हम कोई भी डेटा इंसर्ट करते हैं उसे इनपुट कहते हैं। ठीक है, सीपीयू का कौन सा भाग आकलन करता है और निर्णय लेता है? ठीक है, तो सीपीयू अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट आकलन करता है और निर्णय लेता है। अगले प्रश्न को देखते हैं। एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को इंफॉर्मेशन में बदल बदलते हुए प्रोसेस करता है कहलाता है। देखिए डेटा को इंफॉर्मेशन प्रोसेसर कहलाएगा। ठीक है, प्रोसेसर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग है सीपीयू, कीबोर्ड, डिस्क, प्रिंटर। तो सबसे महत्वपूर्ण भाग क्या होता है? सीपीयू होता है। अगला प्रश्न समझ लेते हैं यहाँ पे, सीपीयू का फुल फॉर्म है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो प्रोसेसिंग यूनिट कौन सा होगा? सी वाला होगा। ठीक है दोस्तों, आज हम यहीं पर देखते हैं क्वेश्चनों को, बाकी इससे आगे के जो क्वेश्चन रहेंगे वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। ठीक है, तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि जो दूर दराज विद्यार्थी हैं उन तक ये वीडियो पहुंच सके। और बाकी आपके जो भी सुझाव हो कमेंट्स में आप बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको मध्य प्रदेश पटवारी के Handwritten नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर है, वहाँ पर मैसेज करिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, मन लगाकर पढ़ाई करिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।